Hi everyone and welcome back to educaptain. So यार आज वाली वीडियो उन सभी aspirants के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है जो आगे BMS, BBE या BFIA pursue करने का प्लान कर रहे हैं, या फिर सुखदेव आपका एक dream college है। सो, मैं आपको क्लैरिटी दे देता हूँ, अब आपका DU JAT तो नहीं होने वाला, अब आपको CUET देना है। मैं पिछले दिनों से देख रहा हूँ काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन है आपको, आपका जनरल एप्टीट्यूड, आपका लैंग्वेज के साथ साथ जो आपका डोमेन सब्जेक्ट होने वाला है, आपको जो डोमेन एग्जाम देना है मैथमेटिक्स का, अब उसके अंदर अप्लाइड वाले स्टूडेंट्स को भी अलाउ कर दिया है। तो स्टूडेंट्स के बीच में बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन है कि आपको पढ़ना क्या क्या है, क्या आपका सिलेबस है। सो टेंशन नहीं लेनी है। आज वाली वीडियो में डोमेन जो आपको मैथ्स का देना है उसको प्रॉपर क्लियर कर दूंगा, किन चैप्टर्स को आपको ध्यान देना है, क्या एक अप्रोच होने होनी चाहिए, क्या स्ट्रैटेजी आपको फॉलो करनी चाहिए, उसी के साथ साथ एक कंप्लीट आपको 80 डेज का टाइम टेबल मैं आपको दे दूंगा। देखो वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं एक चीज आपको क्लियर कर देता हूं। यहां पर आप ये जो टाइम टेबल आप देखोगे, आप ये सोच के मत देखना कि सर मेरा तो आगे पेपर भी है, मुझे तो फिजिक्स का एग्जाम भी देना है, मेरा तो अकाउंट्स का एग्जाम भी देना है। तो भैया देखो मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, टाइम आपके पास है कम, चीजें आपको करनी मैनेज, ठीक है, तो मैनेज तो आपको करना पड़ेगा। और एक बात मैं आपको जरूर कह देता हूं कि कर अलग बन अलग तभी तो नाम कमाएगा, होके जुदा इस दुनिया से तो जीवित एक लाएगा। तो यार देखो थोड़ा सा तो अलग आपको एफर्ट्स मारने पड़ेंगे, तभी तो आप अलग तरीके से एक शाइन करोगे। सो बिना समय वेस्ट किए चलते हैं सीधा, आपको समझाता हूं कि एक्चुअल में डोमेन स्पेसिफिक में होने क्या वाला है। देखो यार आपको सीधा सीधा दो सेक्शंस देखने को मिलेंगे, राइट। मतलब कि आपका अगर इंग्लिश का एग्जाम आता है, आपका बोर्ड्स का इंग्लिश का एग्जाम आता है, तो उसमें भी दो सेक्शंस होते हैं ना, तीन सेक्शंस होते हैं। आपका ग्रामर अलग होता है, आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन अलग होता है, आपका लिटरेचर अलग होता है। इसी तरीके से यहाँ पर आपको दो सेक्शन देखने को मिलेंगे। सेक्शन ए जो होगा आपका, वो आपके अप्लाइड स्टूडेंट्स के लिए और आपके जो Core Mathematics वाले स्टूडेंट्स हैं दोनों के लिए सेम होगा। उसके अंदर आपको 15 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने होंगे, राइट। इसका क्या सिलेबस है उसकी भी मैं आपसे प्रॉपर बात करूंगा। सेक्शन बी की अगर मैं बात करता हूं तो सेक्शन बी भी आपका दो आगे सब डिवीजन के अंदर डिवाइडेड है। बी वन जो है वो Core Mathematics के लिए और बी टू जो है वो Applied Mathematics के लिए। मेरे पीछे Applied Mathematics वाला थोड़ा सा छुप रहा होगा, कोई बात नहीं, मैं आपको प्रॉपर समझा दूंगा। देखो यार अब ये जो सेक्शन बी है, ये सेक्शन बी में भी जो बी वन वाला पार्ट है वो आपको Core Mathematics वालों को अटेम्प्ट करना है। उसके अंदर आपको टोटल क्वेश्चंस 35 दिए जाएंगे, जिसमें से आपको अटेम्प्ट 25 करने हैं, राइट। अब इसके अंदर ये नहीं है कि Core Mathematics वाले जो स्टूडेंट्स हैं उन वो अप्लाइड मैथ, मैथ, Applied Mathematics वाले स्टूडेंट्स जो है उनका पेपर आके कर रहे हैं, नहीं। अगर आप ऐसा करते हैं तो आप सीधा सीधा डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, आपका पेपर जो है इवैल्यूएट ही नहीं किया जाएगा। क्यों? क्योंकि जब आप फॉर्म भरेंगे तो आपको आपको बताना पड़ेगा कि आप अप्लाइड स्टूडेंट के हैं या फिर आप Core Mathematics वाले स्टूडेंट हैं, राइट। सिमिलरली वाइस वर्सा आप जो है Core Mathematics वाले वो अप्लाइड का पेपर अटेम्प्ट नहीं कर सकते हैं।
तो इस चीज़ को आपको बिल्कुल क्लियर रखनी है। Applied Maths का भी सेम वही है, आपको टोटल जो क्वेश्चन दिए जाएंगे वो 35 क्वेश्चन दिए जाएंगे और आपको अटेम्प्ट जो है वो 25 करने हैं, राइट। अब बात करते हैं आपसे सेक्शन ए का जो आपका सिलेबस होने वाला है वो क्या होने वाला है। सो देखो यार, सेक्शन ए में जो कि कंपलसरी है सभी के लिए, सबसे पहले आपका मैट्रिसेस और डिटर्मिनेंट्स, जिसके अंदर आपको टाइप्स पढ़ने हैं उसके, इक्वालिटी ऑफ मैट्रिसेस क्या होती है, ट्रांसपोज क्या होती है, सिमेट्रिक, स्क्यू सिमेट्रिक, ये सब पढ़ना है, एल्जेब्रा पढ़ना है, अ, मैट्रिसेस का, then determinants, inverse of a matrix, then solving of equation, जो, अ, मैट्रिक्स मेथड से आप इक्वेशन सॉल्व करते हैं, ये सब आपको जो है प्रॉपर पढ़ना है। उसके बाद आपको कैलकुलस पे ध्यान देना, आपका high order of derivative, tangent and normals, increasing maximum minimum, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसके ऊपर आपको खास ख्याल रखना है। उसके बाद इंटीग्रेशन और उसकी एप्लीकेशंस के ऊपर आपको ध्यान रखना है, डेफिनेट इंटीग्रल्स आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है। Then application of integration, uh, uh, area under curve जो है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। उसके बाद evaluation of, uh, indefinite integrals, indefinite integrals of, uh, simple functions, ये आपको प्रॉपर पढ़ना है। देन उसके बाद आपसे डिफरेंशियल इक्वेशंस के क्वेश्चंस भी पूछे जाएंगे, जिसके अंदर order and degree of differential equation, then solving of differential equation with variable separable, इसको आप स्टार मार्क कर लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका होने वाला है। देन प्रोबेबिलिटी भी आपसे पूछी जाएगी, जिसमें बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन जो है एक इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है। देन उसके बाद आपको रैंडम वेरिएबल भी पढ़ने हैं, एक्सपेक्टेड वैल्यू पढ़नी है रैंडम वेरिएबल की। देन उसके बाद वेरिएंस पढ़ना है, स्टैंडर्ड डेविएशन पढ़ना है आपको रैंडम वेरिएबल का। देन उसके बाद एलपीपी जो कि बहुत ही ज़्यादा स्कोरिंग आपका एक टॉपिक है, इसको आपको बहुत अच्छे से करना है। तो इसके अंदर आपको मैथमेटिकल फॉर्मुलेशन पढ़ना है, ऑप्टिमम सॉल्यूशन, इसको ध्यान रखना, ऑप्टिमम सॉल्यूशन लास्ट मैंने लिखा हुआ है, इसको बहुत अच्छे से कर लेना। ग्राफिकल मेथड पे आपको ध्यान देना, फिजिबल और इनफिजिबल रीजन जो आपको इनको ध्यान रखना है। देखो ये एलपीपी एक ऐसा टॉपिक है जो कि बहुत ही ज्यादा स्कोर आपको प्रोवाइड कर सकता है, तो इसके अंदर नंबर, अ, कटने के तो कहीं चांसेस बनते ही नहीं है, राइट। उसके बाद अब देखो बहुत से बच्चों को कंफ्यूजन होगी कि, अ, ये पीपीटी हमें, ये हमें जो, अ, प्रॉपर फॉर्मेट है कहाँ मिलेगा, तो आप टेलीग्राम चैनल हमारा ज्वाइन कर सकते हो, वहां पर ये मैं प्रॉपर आपको डलवा दूंगा, जहां से आप अपने नोट्स के अंदर इसको प्रॉपर नोट डाउन कर सकते हैं। अब उसके बाद देखो मैं आपको बता देता हूँ, हमारा एक प्रीमियम कोर्स है जहां पर हम प्रॉपर स्टेप बाय स्टेप आपको लेकर चलेंगे, मतलब सीढ़ी दर सीढ़ी आपको प्रॉपर लेके चलेंगे कि कैसे डे वन से आपको पढ़ना है, किन टॉपिक्स को पढ़ना है। और मैं आपको बता दूं इस प्रीमियम कोर्स के अंदर आपको इंडिया के टॉप फैकल्टीज के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं, साथ ही साथ हैंड रिटन बुक्स जो कि आपके घर तक डिलीवर होती है। उसके बाद वीडियो सॉल्यूशंस मिल जाते हैं आपको बुक्स के। जो स्टूडेंट जो कि आईपीमैट इंदौर या रोहतक के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, एक आईपीमैट स्पेशल बुक जो है आपको ई बुक के फॉर्मेट में आप तक पहुंचती है। देन उसके बाद एग्जाम स्पेसिफिक मॉक्स मिलते हैं, जहां पे एक एग्जाम लाइक एनवायरनमेंट के अंदर आप खुद को टेस्ट कर सकते हैं, टॉपिक वाइज टेस्ट कर सकते हैं, proper full length wise test कर सकते हैं। उसके बाद प्रॉपर टाइम टेबल, देखो टाइम टेबल का डेमो तो मैं आज आपको दिखाई दूंगा, जो कि हम अपने पेड स्टूडेंट्स को देते हैं। उसके अंदर हम प्रॉपर स्ट्रक्चर्ड ऑर्डर के अंदर चलते हैं। डे वन आपको कितना कंटेंट करना है, डे टू आपको कितना कंटेंट करना है, वो सारी बात हम इस टाइम टेबल के अंदर करते हैं।
उसके साथ साथ आपको लाइव मैराथन्स मिलते हैं जो कि फैकल्टीज आपके लिए शेड्यूल करते हैं। हर एक टॉपिक के ऊपर इन डेप्थ आपको जो है क्वेश्चंस की प्रैक्टिस आपके फैकल्टी कराते हैं। सो, कोई भी आपको हमारे बैच से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहिए तो इस स्क्रीन के ऊपर एक नंबर आपके पास आ रहा है, यहाँ पर आप व्हाट्सएप ड्रॉप कर सकते हैं। हमारे बैच की एनरोलमेंट्स अभी चल रही हैं। सो, आगे बढ़ते हैं यार। अब देखो सेक्शन वन आपको बिल्कुल क्लियर है, टॉपिक्स मैंने प्रॉपर क्लियर कर दिए। अब सेक्शन बी वन मतलब कि सेक्शन बी जो कि Core Mathematics वाले स्टूडेंट्स के लिए हो, होगा, उसके अंदर आपको देखो relation and function, inverse trigonometric function, matrix and determinants, continuity and differentiability, application and derivatives, differential equation, vectors, three D, LPP और प्रोबेबिलिटी। ये टॉपिक्स आपको करने ही करने हैं। अब आप कुछ बोलोगे कि सर सेक्शन बी वन में हमारा जो सेक्शन ए था जो कि हमारा Applied Maths और हमारा Core Maths के लिए जो सेम था, सेम सेम सेक्शन है, उसके अंदर भी तो यही टॉपिक्स थे, तो यही है, बस वहां पे क्वेश्चंस जो आपका बी वन वाला सेक्शन होगा उसके अंदर वो और डेप्थ के अंदर आपसे क्वेश्चंस पूछ सकता है, राइट। अब इसके अंदर देखो Applied Maths वाले जो स्टूडेंट है, Applied Maths वालों के लिए भी सिलेबस ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट यही है, बस दो तीन टॉपिक्स है जो कि आपके बड़े हैं। अब वो क्या बड़े हैं उसकी भी मैं आपसे इन डेप्थ बात कर लेता हूँ। देखो यार, सबसे पहले तो आपका न्यूमेरिकल एप्लीकेशन बोला गया है। अब ये न्यूमेरिकल एप्लीकेशन कुछ भी नहीं है, जो कि आपका क्वांट का सिलेबस है, जो कि आप जनरल एप्टीट्यूड के लिए भी प्रिपेयर करोगे अपना, वो सारा ही आपको Applied Maths के लिए भी दिया हुआ है। मतलब आपके लिए तो बहुत ज़्यादा ईजी और हो सकता है आपके दो से तीन क्वेश्चंस, क्योंकि आप जनरल एप्टीट्यूड के लिए तो प्रिपेयर करोगे ही। अब एक बात बताओ, पच्चीस में से Applied Maths की मैं बात कर रहा हूँ, पच्चीस में से दो से तीन क्वेश्चन आपको वही मिल जाए क्वांट वाले, तो कितनी बढ़िया बात है ना। आपको मेहनत किसके लिए करनी है, आपको आगे बाईस से तेईस क्वेश्चंस के लिए मेहनत करनी है, और वो बाईस से तेईस क्वेश्चंस आपके कहाँ से बनेंगे, वो ये रहे टॉपिक, मतलब कि मैट्रिसेस और डिटरमिनेंट्स जो कि आप सेक्शन ए के लिए पढ़ोगे, डेरिवेटिव्स जो कि आप पढ़ोगे, प्रोबेबिलिटी और उसकी एप्लीकेशन जो कि आप पढ़ोगे, ठीक है। आपके लिए जो नया बनता है, मैं एक सेकंड पेन का कलर चेंज कर लेता हूं। आपको जो ध्यान देना है वो ध्यान देना है आपको एक इंडेक्स नंबर पर और फाइनेंशियल मैथमेटिक्स, ये दो टॉपिक्स हैं जो कि आपको एक्स्ट्रा पढ़ने हैं Core Mathematics वाले स्टूडेंट से, बाकी सब कुछ सेम वही होने वाला है आपके लिए भी। तो I hope आपको क्लैरिटी इसके अंदर मिल गई होगी। अब सीधा मैं आपको लेकर चलता हूं टाइम टेबल के ऊपर, जिसके अंदर मैं आपको क्लैरिटी दूंगा क्या एक अप्रोच होनी चाहिए आपकी। और हमारे पेड स्टूडेंट्स अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो इसी ऑर्डर के अंदर आपकी वीडियोस आपके पास आना शुरू हो जाएंगी प्रॉपर, और डे वन, डे टू, डे थ्री आप उसको फॉलो कीजिएगा और प्रॉपर टाइम टेबल आपको क्लैरिटी मिल जाएगी। अ, तो ये रहा आपकी स्क्रीन के ऊपर टाइम टेबल। यस, तो इससे पहले यार देखो प्रिंस सर एक वीडियो आपकी बना चुके थे जिसके अंदर उन्होंने आपका जनरल एप्टीट्यूड का जो सिलेबस है वो प्रॉपर उन्होंने एक्सप्लेन कर दिया था। मतलब कि यहाँ पे अगर आप देखोगे वर्बल एबिलिटी की अगर मैं बात करता हूँ, यहाँ पे ये वर्बल इसको हाईलाइट कर लेते हैं, वर्बल एबिलिटी में आप देखोगे कि सिर्फ आरसीज की ही बात की हुई है कि आरसीज का आपका सिलेबस है, बट वो ऐसा नहीं है। पेपर CUET ऐसा नहीं कि सिर्फ आरसीज से आपसे डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछेगा, नहीं, वो उसके अंदर आपकी ग्रामर टेस्ट करेगा क्योंकि उसको लैंग्वेज प्रॉपर वहाँ पे टेस्ट करनी है। तो वो वीडियो अगर आपने नहीं देखी तो मैं आपको बता देता हूँ, आप ऐसे, अ, चैनल पे जाएंगे और ये वाली वीडियो आप जो देख रहे हो CUET जनरल टेस्ट वाली जो आप वीडियो देख रहे हो, इसको आप ज़रूर देख लीजिएगा, आपको क्लैरिटी मिल जाएगी। तो ये सारी बात, अ, प्रिंस सर ने प्रॉपर एक्सप्लेन किया आपको कि, अ, किस चैप्टर की क्या इंपॉर्टेंस है। उसके बाद यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये जो चैप्टर्स है ये चाहो तो आप स्किप भी कर सकते हो। सिमिलरली क्वांट के अंदर भी ये चैप्टर्स आप स्किप कर सकते हो और वर्बल के अंदर भी आप ये चैप्टर जो है वो स्किप कर सकते हो, राइट। अब बात करता हूँ आपसे हायर मैथ्स की कि हायर मैथ्स आपको अप्रोच कैसे करनी है। सो देखो यार, कुछ ना स्टेप्स होते हैं चलने के लिए, म-, मतलब बचपन में अगर हमें, अ, अ, काउंटिंग ना सिखा के सीधा टेबल्स अगर सिखा दिए जाते तो हमारे लिए थोड़ा सा मुश्किल पड़ता उसको, अ, लर्न करना, राइट। तो हमने पहले काउंटिंग सीखी है। सिमिलरली जब हम टॉपिक्स पढ़ते हैं तो एक स्ट्रक्चर होता है पढ़ने का, तो वही स्ट्रक्चर के अंदर मैंने चीज़ों को अरेंज किया है और यही लेक्चर्स आपको आगे जो हमारे पेड स्टूडेंट्स हैं वो आपको प्रॉपर इसी ऑर्डर के अंदर मिल जाएंगे। हो सकता है उन्नीस बीस का फर्क पड़े, मतलब हो सकता है कि एक वीडियो कम एक वीडियो ज़्यादा हो जाए, बट मोर, मोर ओवर आपका, अ, जो स्ट्रक्चर रहेगा वो यही रहेगा। सो आपको लॉग से शुरू करना है, आपके लॉग के जो है तीन सेशंस आपको देखने को मिलेंगे। उसके बाद आप सेट थ्योरी बहुत प्यारे तरीके से करना, देन उसके बाद रिलेशन एंड फंक्शंस के ऊपर हम आ जाएंगे। और ये जो टाइम टेबल है ये ऐसा नहीं है कि जो सिर्फ और सिर्फ आपके B B A B M S के लिए, I P mat के जो एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए भी कंप्लीट जो है प्रॉपर हायर मैथ्स आपकी होने वाली है। मतलब कि ऐसा रहेगा कि आपने अगर लॉग पढ़ा है, आपने सेट पढ़ा है या आपने रिलेशन पढ़ा है, तो ऐसा नहीं है कि आपको जो है एनपैट के लिए अलग से पढ़ना है, I P mat के लिए अलग से पढ़ना है वो, और CUET के लिए अलग से पढ़ना है, नहीं, मतलब वो एक बार करो और, अ, डन, ऐसा वाला सीन उसका होने वाला है, राइट। देन उसके बाद हम जो है आगे अपना परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन की तरफ बढ़ेंगे और इसकी मैं आपको बता दूं, इसका एक लिंक आपको प्रॉपर जो है, अ, नीचे मिल जाएगा, वीडियो के नीचे मिल जाएगा, जो कि आप जो है उसको फिर अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज जरूर कर लीजिएगा। देन उसके बाद मैट्रिक्स एंड डिटर्मिनेंट्स हम पढ़ेंगे। अब यहाँ पे आप ये जो टॉपिक देख रहे हो इंडेक्स नंबर्स, और इसको मैंने थोड़ा सा हाईलाइट कर दिया है क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ applied mathematics वालों को करना है। अभी अप्लाइड मैथ, अ, मैथमेटिक्स के जो मैं दो टॉपिक्स आपको बता रहा था वो यही टॉपिक्स है, राइट, ठीक है। देन उसके बाद हम लिमिट्स की बात करेंगे, कॉन्टिन्यूटी की बात करेंगे, देन पॉपुलेशन और ये जो, अ, पॉपुलेशन सैंपल जो है ये जो है applied mathematics को वालों को करना है। देन एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स की हम उसके बाद इन डेप्थ बात करेंगे, देन इंटीग्रेशन के ऊपर आ जाएंगे, देन टाइम सीरीज जो सेशन, अ, जो टाइम सीरीज के हमारी वीडियोस हैं वो Applied Maths वालों को देखने हैं। देन उसके बाद हम बात करेंगे डिफरेंशियल इक्वेशंस की, अ, सॉरी, अ, इंडेफिनिट इंटीग्रेशन की, एरिया अंडर कर्व, फिर इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री पे आ जाएंगे, फिर डिफरेंशियल इक्वेशन की बात करेंगे, फिर वेक्टर्स की हम बात करेंगे, और फिर ये जो फाइनेंशियल मैथ्स है ये पूरा हफ्ता जो है वो Applied Maths वालों को थोड़ा सा ज़्यादा, अ, ध्यान देना पड़ेगा। फाइनेंशियल मैथ्स के हम इन डेप्थ आपसे बात करेंगे। देन प्रोबेबिलिटी की कहाँ गया, सॉरी, देन हम प्रोबेबिलिटी की बात करेंगे और लास्ट में हम अपनी एलपीपी की बात करेंगे, राइट। तो इस स्ट्रक्चर के अंदर हम बढ़ने वाले हैं। आई होप आपको क्लैरिटी मिली होगी।
उसी के बाद यार देखो, अगर यहाँ पे आप अपना वर्बल का सिलेबस देखोगे तो आप देखोगे कि सर यहाँ पे आपने 82 डे तक तो आपने बोला था कि 80 डेज का मैं आपको टाइम टेबल दे रहा हूँ, ये तो आगे और भी क्रॉस हो रहा है। तो भैया घबराने की बात नहीं, थोड़ा सा स्मार्टली आपको चीज़ों को लेके चलना है। अगर ये आपका एक्स्ट्रा टॉपिक इतना है, फिगर ऑफ स्पीच तक है भी, तो आप ये भी तो देखो ना बच्चा कि आपका जो एल आर है, जो आपका रीजनिंग वाला पोर्शन है, वो तीस दिन पे ही खत्म हो गया है। तो यहाँ पे जो आपका ये टाइम पीरियड है, ये जो आपके पास पूरा टाइम बचा है, इसके अंदर आप अपना वर्बल को अरेंज कर लीजिएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग आगे बढ़िएगा। अगेन मैं आपको बोल देता हूँ कि ये वाली वीडियो जिस स्टूडेंट ने नहीं देखी तो वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। सो आई होप आपको क्लैरिटी मिली होगी। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, मुझे दीजिए इजाज़त। Till then bye bye, take care, पढ़ाई ज़रूर करते रहिएगा।